हेलो फ्रेंड्स, तो आज के वीडियो में आप सभी के लिए यूपी पुलिस से किस प्रकार के जो है प्रश्न सामान्य हिंदी से पूछे जाएंगे, तो आज हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो है करेंगे जो आपके सामान्य हिंदी से पूछे जाएंगे। तो पहले भी मैंने आप सभी को इस पर प्रश्न कराए थे, तो आप जो है मेरे चैनल पे जा सकते हैं, प्लेलिस्ट आपको यूपी पुलिस के नाम से मिल जाएगी। चलिए आज हम बात कर लेते हैं सामान्य हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों की। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प में से दिए गए शब्द के सही समास वाला, यानी किसका समास जो है वो सही है। चक्र है घर में जिसके, घर में तो चक्र नहीं है। चक्र है अधर में जिसके, बिल्कुल नहीं। चक्र धारण किया है जिसने, चक्र घर में जिसके, तो चक्र धारण किया है जिसने, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं जिनमें से उस विकल्प का चयन करें जो शब्द वाक्य का सबसे अच्छा एक शब्द विकल्प है। राजा में घूमने वाला, तो, सॉरी रात में घूमने वाला, तो रात में घूमने वाले को क्या कहेंगे? भ्रमणीय, तो भ्रमणीय तो एक घूमने वाला हो गया। तपस्वी तपस्या करने वाला, निशाचर रात में घूमने वाला, यानी यहाँ ऑप्शन हो जाएगा सी। अजगर, अजर तो हमेशा जीने वाला, अमर रहने, अजर जो कभी बूढ़ा ना हो, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं जिनमें से एक शब्द के दिए गए अनेकार्थी शब्द का एक अर्थ है। तो अनेकार्थी शब्द यहाँ आपको चुनना है। तो देखिए मुद्रा, तो मुद्रा का तात्पर्य क्या है? तो मुद्रा का अर्थ देखिए रुपया होता है, बिल्कुल सही है, लेकिन भाग, पर्वत या फिर गोद नहीं होता है। तो ये तीनों ही ऑप्शन कट गए, हमारा ऑप्शन ए जो है वो राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से सही कर्ता कारक को पहचानिए। तो यहाँ पे आपको जो है कर्ता कारक ढूंढना है। रोहन ने हॉकी खेली, तो अब यहाँ पे कौन सा कारक है? तो यहाँ पे रोहन ने, तो कारक क्या हो गया? ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नीचे दिए गए प्रश्न का सही विकल्प पहचानिए, कर्ता का क्या अर्थ होता है? तो कर्ता का अर्थ क्या होता है? तो वो होता है जो कार्य करे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए वाक्य का सही काल वाला पहचानिए। तो यहाँ आपको काल ढूंढना है, ठीक है। आज वर्षा होगी, तो यहाँ पे कौन सा होगा? संभाव्य वर्तमान काल। तो आज यानी कि वर्तमान की बात हो रही है और होगी यानी भविष्य हो गया, संभावना जो है यहाँ पे होने की कह रही है, तो option B is the correct answer.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से सही सकर्मक क्रिया का उदाहरण पहचानिए। तो यहाँ पे आपको सकर्मक क्रिया ढूंढना है। कशिश, तो यहाँ हमारा क्वेश्चन है कि सकर्मक क्रिया जो है हमें ढूंढना है। तो कशिश हंस रही है, तो यहाँ पर देखिए कशिश हंस रही है, यहाँ नहीं है सकर्मक क्रिया। चिड़िया उड़ रही है, नहीं। सूरज उग रहा है, तो ये सभी काम ऐसे हैं जो स्वयं ही हो रहे हैं, लेकिन सीता वीणा बजा रही है, तो यहाँ पर जो है एक कार्य जो है हो रहा है। यहाँ पे ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं जिनमें से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का सही पुल्लिंग शब्द है। तो यहाँ पे आपको पुल्लिंग शब्द ढूंढना है। साम्राज्ञी, तो साम्राज्ञी का पुल्लिंग क्या होगा? सम्राट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही बहुवचन का जो है आपको चुनना है। तो चिड़िया, चिड़िया का आ, क्या होगा? वो होगा चिड़िया, ठीक है। बहुवचन मीन्स जब एक से ज्यादा हो, तो यहाँ पे जो चिड़िया का होगा वो होगा चिड़िया। चलिए तो छोटे छोटे क्वेश्चन है, इजीली आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो सही विकल्प का चयन करें जो वर्ण स्वर की सहायता से बोले जाए उनको क्या कहा जाता है। तो जो वर्ण स्वर की सहायता से बोले जाते हैं उनको व्यंजन कहा जाता है, और व्यंजन का जो है स्वतंत्र जो है उच्चारण नहीं होता। जैसे अगर मैं यहाँ बात करूँ कि आपने क लिखा, तो क ऐसा होता है, उसमें जब हम अ जोड़ देंगे तब ये पूरा क बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो व्यंजन को स्वर रहित दिखाने के लिए किस चिन्ह का उपयोग किया जाता है। तो अब जैसे मैंने यहाँ पे बताया कि हमने जो है व्यंजन हो गया ये क, अब लेकिन ये जो हम दर्शाते हैं तो इसमें क्या लगा होता है हमें, क्योंकि स्वर रहित बनाना है, तो स्वर रहित जब ये होता है तो नीचे जो है ऐसा निशान होता है, इस निशान को क्या कहते हैं, तो इसको हलंत कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार विकल्पों में से संज्ञा शब्द से बनने वाला सही विशेषण शब्द चुनिए। तो यहाँ पे शब्द है शक्ति, तो शक्ति का विशेषण क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा शक्तिशाली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से रेखांकित शब्द के आधार पर सर्वनाम के सही भेद को पहुंचाइए। तो यहाँ हमारा शब्द है कोई आपसे मिलने आया है, तो यहाँ पे रेखांकित शब्द है कोई, तो यहाँ पे इसमें कौन सा सर्वनाम है? तो इसमें जो है अनिश्चयवाचक, क्योंकि कोई भी निश्चय नहीं है कि कौन है, प्रश्न तो यहाँ पे है नहीं, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा होता, संबंध कोई पता ही पता नहीं चल रहा है इसमें, निजवाचक ये भी नहीं है, तो यहाँ पे क्या है अनिश्चय कि कोई कौन है कुछ पता नहीं है, ठीक है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी की प्रसिद्ध रचना कौन सी है? झरना प्रसाद की है, प्रिय प्रवास हरिऔध की है, प्रेम प्रलाप अंधायुग <clears throat> Dharmveer Bharti की है। तो यहाँ पे प्रिय प्रवास जो है हरिऔध की रचना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो बताता है कि फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा रचित उपन्यास कौन सा है। तो यहाँ पे मधुशाला हरिवंश राय बच्चन का है, आ, मैला आंचल फणीश्वरनाथ रेणु का है, मृगनयनी अमृतलाल नागर का है, मुद्रा राक्षस भी <clears throat> तो मुद्रा राक्षस जो है विशाख दत्त की रचना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी रचना मीराबाई द्वारा रचित नहीं है? राग गोविंद, गीत गोविंद, राग सोरठ के पद, ये तीनों मीराबाई के हैं, लेकिन वैदेही वनवास ये किसका है? तो ये हरिऔध जी का है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, माखनलाल चतुर्वेदी को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है दिया गया? तो इनको हिम तरंगनी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। <clears throat> फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है आपका गद्यांश वाला प्रश्न है, तो चलिए इसके आंसर आंसर देख लेते हैं। चंबा का इतिहास धर्म और पर्यटन का कैसा मेल है? तो ये मन को हरने वाला मेल है। नेक्स्ट है, डॉक्टर वोगल ने चंबा को अचंभा कब कहा? तो ये उन्होंने कहा उसको देखने के बाद। नेक्स्ट है, चंबा को सौभाग्यशाली क्यों कहा गया है? राजा के कारण जो है इसको सौभाग्यशाली कहा गया है। नेक्स्ट है, चंबा की किस शैली ने अपनी पहचान बनाई? तो इसकी कलम शैली ने जो है पहचान बनाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वशीकृत शब्द का समानार्थी शब्द अनुच्छेद में से पहचानिए। तो वशीकृत इसका अनुच्छेद में से आपको ढूंढना है, तो यहाँ पे मैं आंसर बता देती हूँ, तो वो है मंत्रमुग्ध। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो कि दिए गए पद्य के उचित अलंकार। तो यहाँ पे आपको अलंकार ढूंढना है। भिखारिन को देखकर पट देत बार बार। अब यहाँ पे जो ये पट शब्द है इसके दो अर्थ निकलते हैं, और जहाँ पर दो अर्थ निकलते हैं, एक ही शब्द पर अनेक अर्थ चिपके हुए हों, तो वहां पे कौन सा अलंकार होता है? वहां पे श्लेष अलंकार होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो रेखांकित शब्दों के सही अवयव के भेद। तो यहाँ पे आपको अवयव के भेद ढूंढने हैं। राव ने उसे बुरा कहा लेकिन वह अच्छा बना, तो इसका क्या तात्पर्य है? तो इसका यहाँ पर ये जो लेकिन शब्द है तो इसका भेद क्या है? तो इसका भेद है समुच्चय बोधक अवयव है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो अशुद्ध वाक्य के शुद्ध रूप का। तो यहाँ पे आपको वाक्य जो है वो शुद्ध करना है। विद्यालय में बाएं बड़ा सा मैदान है, अब इसका शुद्ध रूप क्या होगा? तो विद्यालय की बाईं ओर बड़ा सा मैदान है, ये इसका शुद्ध रूप होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो बताता है कि जहां छंद में सभी चरण समान होता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम कहेंगे सममात्रिक, क्योंकि सभी चरण क्या है? समान है। समान की बात हो रही है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? सममात्रिक छंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे का सही अर्थ वाला विकल्प है। घाट घाट का पानी पीना, अब इसका तात्पर्य क्या है? तो इसका अर्थ है बहुत अनुभवी होना। Option D is the correct answer. Next question है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो बताता है कि जहां किसी हानि के कारण शोक भाव उपस्थित होता हो वह किस भाव की उपस्थिति हो, हो। तो यहाँ पे बात हो रही है हानि की, तो जहाँ पे हानि की बात हो रही हो तो वहां पे क्या आएगा? वहां पे करुण रस, क्योंकि करुण क्या होता है? जब आपको किसी बात पे रोना आ जाए, ठीक है, दुख की बात हो रही हो तो हानि की बात हो रही है तो वहां पे करुण रस आएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो निर्देशानुसार वाक्य परिवर्तन वाला सही विकल्प है। राधा स्कूटी चला रही है, तो इसको जो है भाववाच्य में आपको बदलना है, तो राधा से स्कूटी चलती है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे आपको कौन सा विकल्प उद्धरण चिन्ह का है? तो उद्धरण चिन्ह का जो है वो कौन सा होगा?
पद्मश्री श्रीमती श्यामा चोना। माँ ने कहा बेटा सदा उन्नति करो। वाह, ये तो वो विस्मयादि बोधक है, ये प्रश्नवाचक है। यहाँ पे ये समुच्चय बोधक है, तो यहाँ पे उद्धरण चिन्ह जो है ये वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का सही समान अर्थ। तो यहाँ पे आपको समान समान अर्थ ढूंढना है। तो शरीर, शरीर का समान अर्थ क्या होगा? तो वो होगा कलेवर, ठीक है। नेक्स्ट है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो सही विकल्प है। उपसर्ग और प्रत्यय दोनों ही शब्द नहीं डैश होते हैं, तो क्या होते हैं उपसर्ग और प्रत्यय? तो ये शब्दांश होते हैं, ठीक है, शब्दों के अंश होते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो प्रत्यय से नहीं बना है, तो जिसमें कोई भी प्रत्यय नहीं लगा है। शिष्य या, या हो गया, शेर नी, नी प्रत्यय, दयामय मय प्रत्यय, लेकिन परिचय शब्द जो है अपने आप में पूरक है, इसमें कोई भी प्रत्यय नहीं लगा है। Option D is the correct answer. Next question पे आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प है जिनमें से एक शब्द दिए गए शब्द का तद्भव रूप है। तो यहाँ आपको तद्भव ढूंढना है। मक्षिका, तो मक्षिका का अर्थ क्या होता है? मक्खी, ये तो इजी है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से विपरीत अर्थ आपको ढूंढना है। संन्यासी, तो संन्यासी का विलोम क्या होगा? वो होगा गृहस्थ। संन्यासी जो घर त्याग कर आश्रम में रहता हो, भजन कीर्तन करता हो, वो होता है तो गृहस्थ जो कि घर में रहता हो। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्न में यहाँ पे आपको संधि विच्छेद ढूंढना है। नारी इच्छा, नारी इच्छा का क्या होगा? नारी जमा इच्छा, यानी नारी की इच्छा हो गया। चलिए यहाँ पे आपको जो शब्द सबसे अच्छा विकल्प है, जैसे नियत, तो नियत का तात्पर्य क्या हो गया? निश्चित। इच्छा तरफ गरीब नहीं होगा, नियत का होगा आ, निश्चित। तो चलिए ये थी सामान्य ज्ञान के प्रश्न। तो आप सभी को ये प्रश्न कैसे लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा। धन्यवाद।